कस्मीर में एक पंडित रहते थे पंडित राम विद्याधर सर्मा बहुत प्रकांड़ विद्वान थे अनमान चालीसा का पाठ रोज पढ़ते ग्यारा और एकीस पाठ रोज करते शुबेर से माइक लगा कर उस जमाने में जब कस्मीर पर दूसरे दर्म के लोगों का बोल बाला था उन्हीं के महले में एक इस्त्री रहती थी जो थोड़ी थोड़ी लिटिल लिटिल भार्मिक हुई थी नहीं नहीं बगवान की ए सीक्रपा नहीं जाने कौन सा संयोग है कि उनके दोनों पुत्र मर गए पंडित जी के अवस्थार योगी पंडित जी की पैसर साल की बच्चे कोई 40 साल का था कोई 30-30 साल का दोनों मर गए